पाँच अगस्त 2019 को जब जम्मू Kashmir का स्पेशल स्टेटस जो Article 370 के अंदर था को हटाया गया, तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि जैसे कि भूचाल आ जाएगा। इनफैक्ट मैं जब 2019 में 2020 में आया था तो यहाँ जो लोगों में एंगर दिख रहा था, डाउट था कि पता नहीं कितने दिनों तक ये चलेगा। लेकिन अब अभी आप Kashmir आए, स्थिति काफ़ी सामान्य नज़र आएगी। खैर क्या कुछ बदला है इस पर मैं अभी इस पर हम बात करने जा रहे हैं। मेरा नाम है DK Singh और हमारे साथ हैं जम्मू एंड Kashmir के लेफ्टिनेंट गवर्नर Manoj Sinha जी। आज ठीक आज ही के दिन तीन साल पहले इन्होंने कारभार संभाला था और आपको याद होगा दो दिन बाद जब जम्मू Kashmir का स्पेशल स्टेटस हटा था तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उस समय कहा था कि अभी तक जम्मू एंड Kashmir में सारे विकास पेपर्स पे होते थे, आज अब वो ग्राउंड पे दिखेगा आप लोगों को। और इसके लिए उन्होंने सिन्हा साहब को चुना। इन्होंने इनका काम देखा था, IT minister थे, रेलवे मिनिस्टर थे, मोदी जी ने इनका काम देखा हुआ था। उस टास्क को पूरा करने के लिए कि डेवलपमेंट ग्राउंड पे दिखे, इनको जम्मू एंड Kashmir भेजा गया। और अभी अगर अगर बात करें लोगों से स्ट्रीट पे तो लगेगा कि मोदी जी का चॉइस गलत नहीं था। खैर इसके बारे में हम कभी और बात करेंगे। आज इनसे सुनते हैं क्या चेंज हुआ है Kashmir में पिछले चार सालों में। Welcome to ThePrint sir.
Thank you.
Exactly तीन साल हुए हैं आपको, क्या क्या बदलाव आया है जम्मू एंड Kashmir में?
मैं आंकड़ों में ज़्यादा नहीं जाता हूँ। मुझे लगता है कि एक तो सिस्टम इस्टेब्लिश करने में हम लोगों को सफलता मिली है, अकाउंटेबिलिटी इस्टेब्लिश करने में सफलता मिली है, ट्रांसपेरेंसी मैं कह सकता हूँ कि काफ़ी हद तक एक ट्रांसपेरेंट व्यवस्था कायम करने में हमें सफलता मिली है। प्रो पीपुल इनिशिएटिव जो माननीय प्रधानमंत्री जी की मूल मंशा रही है, और मैं कहूँ कि उसमें भी विशेष रूप से वंचित, पिछड़े, गरीब, दलित, ट्राइब्स, ये जो लंबे समय से अधिकारों से वंचित लोग थे या वेस्ट पाकिस्तानी रिफ्यूजी थे, पीओजेके के लोग थे, एक तो 5 अगस्त 2019 के बाद इन सारे लोगों को अधिकार संपन्न बनाया गया। और पिछले चार वर्षों में इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूं तो अगर आप पहले आए हैं उन्नीस में और आज देखेंगे तो आपको अंतर दिखाई पड़ेगा। डेढ़ लाख करोड़ के हाईवे और टनल के प्रोजेक्ट आज चल रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी ने देश के 508 नए रेलवे स्टेशंस के रीडेवलपमेंट का शिलान्यास किया। उसमें यहाँ के भी तीन स्टेशन, जम्मू तवी, उधमपुर और बडगांव श्रीनगर के बगल में। रेल लाइन मैं समझता हूं कि इस वित्तीय वर्ष के पहले ही, वित्तीय वर्ष समाप्त होने के पहले ही Kashmir कन्याकुमारी से जुड़ जाएगा।
बन जाए।
ढेर सारे इंस्टीट्यूशंस, दो एम्स, दो सेंट्रल यूनिवर्सिटी, आईआईटी, आईआईएम, निफ्ट, दो कैंसर इंस्टीट्यूट, सात नए मेडिकल कॉलेज, दो हज़ार एमबीबीएस की सीटें बढ़ गई। तो इतना आंकड़ा है कि मैं कितना आपको बताऊंगा,
आपको पहले तो सत्ताईस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट भी ग्राउंड पे अभी आप कह रहे हैं कि ऑलरेडी है।
लेकिन लेकिन मुझे लगता है कि इन सब बातों से अलग हट करके आज ये विचार करने की आवश्यकता है कि कॉमन मैन की ज़िंदगी में क्या बदलाव आया है, जिसको सीधे तौर पर आप महसूस कर सकते हैं। आप लंबे समय से पत्रकारिता में हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया में जब आप काम करते थे, हिंदुस्तान टाइम्स में, तब से मैं आपको जानता था, जब जानता हूँ पार्लियामेंट में हमारी आपकी भेंट होती थी। सामान्य रूप से Kashmir किसके लिए जाना जाता था? जाना जाता था स्ट्रीट वायलेंस के लिए। चार साल में बदल ये हुई है कि स्ट्रीट वायलेंस पूरी तरह समाप्त हो गया है। दूसरी बड़ी पहचान क्या थी? आतंकवादी, अलगाववादी अलगाववादी संगठन, पाकिस्तान, उनके इशारे पर आए दिन बंद कॉल दिए जाते थे। स्कूल बंद, कॉलेज बंद, कर्फ्यू लगा दिया जाता था। प्रशासन कर्फ्यू नहीं लगाता था, आतंकवादी कर्फ्यू लगाते थे। ट्रेड बंद, बिजनेस बंद। अब ऐसी किसी बंद काल का कोई असर नहीं है और वो दिन अब बंद काल के लद गए। तीसरी जो सबसे बड़ी उपलब्धि मैं मानता हूं, आम आदमी सुख चैन से अपनी मर्जी के हिसाब से जीने का आदी अब यहां हो गया है। अब आप दिल्ली में रहते हैं, आपको लगेगा ये कौन सी बड़ी बात है, लेकिन जो लोग यहाँ रहते हैं, मैं समझता हूं कि उनको इस बात की समझ है। अभी तीन चार दिन पहले एक छोटी बच्ची ने इंटरव्यू दिया, किसी चैनल वाले ने पूछा, तो उसने कहा कि चार साल पहले मैं जानती नहीं थी कि मैं एक ह्यूमन एंटिटी हूं, अब मैंने खुद को पा लिया, यही सबसे बड़ा बदलाव है। मैं समझता हूं कि क्या बदला है, इस भावना को उस बच्ची ने बहुत अच्छे से समझाया है। अंधेरा हो नहीं, लोग सोचते थे सुरक्षित स्थान पर घर पर चले चलो। अब वेस्टर्न कंट्रीज के शहरों में जिस तरह से देर रात तक नौजवान आनंद लेता है, आप आज यहाँ हैं, श्रीनगर जाइए, रात को रेस्टोरेंट खुला है, झेलम के किनारे ढेर सारे नौजवान म्यूजिकल कॉन्सर्ट करते हुए आपको मिल जाएंगे। तो ये सब बड़े बदलाव हैं और मुझे लगता है कि अब यहाँ की आवाम ये इस बात को स्वीकार कर चुकी है कि एक ऐसा देश जो स्वयं अपने नागरिकों की चिंता नहीं कर पा रहा है, जहाँ खाने के लिए लोग तड़प रहे हैं, नागरिक सुविधाएं पूरी तरह से समाप्त हैं, कुछ भ्रम जिन लोगों ने पाला था, अब Kashmir के लोगों ने महसूस कर लिया कि हमारा भविष्य भारत के साथ है। और उसमें भारत की जो बढ़ती हुई ताकत है दुनिया में, प्रधानमंत्री जी के कारण जो देश की प्रतिष्ठा बढ़ी है, उसने भी इसमें बहुत मदद की है।
मैं आपको बताऊं, मेरे आ, हमारे एडिटर इन चीफ हैं shekhar gupta, वो आए हुए थे अभी दो सप्ताह पहले छुट्टी पे, पर्सनल छुट्टी पे थे, इसलिए कि, किसी को बताया भी नहीं।
मैं जानता हूं गुलमर्ग रह के गए थे।
लेकिन वो जब लौट के गए गुलमर्ग से, फिर हमारे ऑफिस में कह रहे थे कि काफ़ी कुछ बदलाव आ गया है, यहाँ स्कूल में टीचर्स जाने लगे हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ अब सारे ऑफिस में बैठने लगे हैं। काफ़ी कुछ उन्होंने सुना, उनका जो परसेप्शन था, वो तो छुट्टी पे थे लेकिन जनरल उन्होंने देखा कि काफ़ी कुछ बदलाव आ गया है ग्राउंड पे। और तब मुझे लगा कि नहीं, आप, फिर मैंने आपको फ़ोन किया कि आखिर मिलता हूँ कि ऐसा क्या हो गया और देखता हूँ। खैर वो दूसरी बात है। 2021 में, 20 में इनफैक्ट जब आया था, तब काफ़ी रिपोर्ट्स आई थी कि यहाँ के यंगस्टर्स घर छोड़ के भाग रहे हैं, मिलिटेंसी ज्वाइन कर रहे हैं, और बहुत बड़ा कंसर्न था वो कि ये रिएक्शन पता नहीं कब तक चलेगा यंगस्टर्स का। क्या कुछ चेंज हो गया है, हुआ है अब तक?
ये सच है कि बड़ी संख्या में यहाँ का स्थानीय युवा टेररिज्म ज्वाइन करता था, पड़ोसी देश और तंजीमें प्रयास करती थी, उसमें भारी मात्रा में रिक्रूटमेंट में गिरावट आई है। और जैसा मैं पहले आपको कह रहा था कि अब लोगों को समझ में आने लगा है, और कई ऐसे लोगों को मैं जानता हूं जो पहले उनके लिए काम करते थे, वो खुद महसूस कर रहे हैं कि हमसे गलती हो गई, मुख्य धारा में जुड़ना चाहते हैं। प्रशासनिक तौर पर भी हम भी प्रयत्न कर रहे हैं। सही रास्ता से के नाम का एक कार्यक्रम यहाँ चलता है, हम लोग मिलकर के चलाते हैं, सेना के भी हमारे साथी उसमें हैं। और अब स्थिति में बदल ये है कि अब गार्जियंस आकर के कहते हैं कि साहब मेरे रास्ते, मेरे लड़के का रास्ता लग रहा है मुझे ठीक नहीं है, आप सही रास्ते प्रोग्राम में उसको जोड़ दीजिए।
हम्म हम्म
अनेक लोग जहां मैं कहूं कि सीमा रेखा क्रॉस करने के पहले सूचना मिली वो बदल गए। सरकारी आंकड़े या मैं कहूं कि अधिकृत जो आंकड़े हैं उसमें भी ये बात सामने आई है कि रिक्रूटमेंट के नंबर्स बहुत कम हो गए हैं। और इसलिए कई कारण भी था, यहाँ यहाँ कोशिशें होती थी उसके लिए वैसा इकोसिस्टम बना के रखा था, तो उस इकोसिस्टम पर भी प्रहार हुआ है और उन कोशिशों की काउंटर कोशिश भी शुरू है।
हम्म।
इसलिए मैं समझता हूँ कि उसमें काफ़ी कमी आ गई है।
जो इकोसिस्टम के नाम पे अचानक याद है, आपने सैकड़ों गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को नौकरी से निकाला क्योंकि उनका पाया गया कि उनका कनेक्शन है।
ये अभी तक बावन निकाले गए हैं जी, बावन निकाले गए हैं।
अच्छा, बावन है अभी तक। हम्म
और जैसे जैसे सूचना मिलती है, जानकारी मिलती है, वो प्रक्रिया ऐसी है कि पूरा डॉजियर बनाना पड़, पड़ता है। और भारत के संविधान में इसका प्राविधान भी देश के निर्माताओं ने या संविधान निर्माताओं ने इसीलिए किया था कि अगर कोई स्टेट के लिए डेंजर उत्पन्न करता है, देश की सॉवरेंटी के खिलाफ कोई काम करता है तो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके, उसका सदुपयोग किया गया है। और नाम मैं नहीं लेना चाहता हूँ, लेकिन अभी हाल में दो डॉक्टरों को निकाला मैंने, और बड़ी चर्चित घटना आपके ध्यान में होगी 2009 के आसपास सोपैया में दो बच्चियां या दो महिलाएं मृत पाई गई थी। कुछ लोगों ने एक फेक नैरेटिव चला दिया कि इनके साथ रेप हुआ है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट फेक बनाई गई,
काफ़ी विवाद हुआ उस पर।
फोर्सेस के ढेर सारे लोग घायल हुए, चोटिल हुए, लोगों की जान गई, यहाँ की इकॉनमी बर्बाद हुई। पूरे देश में संसद में इसको लेकर के पूरा हंगामा हुआ। अंतोगत्वा सीबीआई की जांच हुई। जांच में पाया गया कि वो पानी में डूब करके मरी थी, कोई रेप नहीं हुआ था। पोस्टमार्टम फिर से दोबारा, पोस्टमार्टम नहीं, जरा एम्स के डॉक्टरों ने किया और कहा कि साहब कोई रेप नहीं हुआ था। ये स्थिति थी। छह लोग थे डॉक्टर, तीन रिटायर हो गए, एक विदेश चले गए, जो दो बचे थे उनको अभी हाल में निकाला है मैंने।
इन्होंने जानबूझ के उस तरह की रिपोर्ट दी थी उस समय।
जी जी जी। तो मुझे लगता है कि इन सब कार्रवाइयों से लोगों को समझ में आ रहा है कि कैसे आतंकवाद के तंत्र को चलाने की कोशिश यहाँ हो रही थी और लोगों को गुमराह कैसे किया जाता।
लेकिन अगर सरकार के अंदर अगर इस तरह के लोग इतने मौजूद हैं तो कितना चैलेंजिंग होगा फिर आपका काम।
नहीं, चुनौतीपूर्ण है। अब ये लीगेसी मिली हुई है, इसी में काम करना है और इसी में लोगों की उम्मीदों को पूरा करना है।
पाकिस्तान में जो अभी स्थिति है, जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है पाकिस्तान में, उसका कुछ क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पे थोड़ा सा कुछ इम्पैक्ट दिख रहा है कि इनका फोकस अब इतना नहीं है, इंटरनली इतना परेशान है।
नहीं देखिए, मुझे लगता है कि पाकिस्तान जो मैं समझ सका हूँ, मैं कोई विदेश मामलों का जानकार नहीं हूँ, लेकिन मैं जो समझता हूँ और जो मैंने अब देखा है पिछले अनेक वर्षों में, जब वहाँ इनस्टेबिलिटी ज़्यादा होती है तो भावनात्मक रूप से लोगों को गुमराह करने के लिए वो कोशिश Kashmir का राग अलापना शुरू करते हैं।
हम्म।
जब जी ट्वेंटी का आयोजन हो रहा था तो उस समय भी पूरी दुनिया में एक नैरेटिव चलाने की कोशिश किया, यहाँ भी लोगों को बरगलाने की कोशिश की, लेकिन प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में यहाँ की आवाम के सहयोग से बहुत ही शानदार और सफलतापूर्वक जी ट्वेंटी की बैठक को संपन्न कराने में सफलता हम सबको मिली और उसका बड़ा संदेश गया देश में भी, दुनिया में भी। और जो लोग यहाँ से गए हैं अपने अपने देशों में जाकर के कह रहे हैं कि साहब एडवाइजरी वापस ले लेनी चाहिए, वहाँ तो सब कुछ शांति है।
हम्म।
देश हिंदुस्तान के किसी हिस्से में जिस तरह का वातावरण है वैसा ही वातावरण जम्मू Kashmir में है।
कुछ मैं पढ़ रहा था कि अब काफ़ी ड्रोन्स यूज कर रहे हैं उधर से इधर हथियार सप्लाई करने के लिए, कुछ ऐसा है?
हाँ, ये सच है, ड्रोन और टनल ये दो चुनौतियाँ।
टनल भी उसको कर रहे हैं।
चुनौतियां थी, लेकिन फोर्सेस के लोग, आर्मी और ख़ासतौर से एक सेक्टर पर बीएसएफ है, हमारी पुलिस भी है, चौकन्ने हैं और टेक्नोलॉजी के द्वारा भी उसका सलूशन हो, इस दिशा में भी काम हुआ है। कुछ हमारे पास भी एंटी ड्रोन इक्विपमेंट्स हैं और मुझे लगता है कि देश में जिस तरह से वैज्ञानिक और युवा अन्वेषक काम कर रहे हैं, इफेक्टिव मेजर्स लेते हुए अच्छे इक्विपमेंट भी हमारे पास हो जाएंगे। चुनौती है, लेकिन चुनौती ऐसी नहीं कि जिसे नहीं निपटा जा सकता है। ड्रोन मार के गिराए जा रहे हैं, अगर गलत किसी तरह प्रवेश कर जा रहे हैं तो पकड़े जा रहे हैं।
ये कुछ पिछले कुछ महीनों में ये कश्मीरी पंडितों पे अटैक की जो घटनाएं बढ़े, एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी जो उनमें लगा जो यहाँ रह रहे हैं, उससे क्या ओवरऑल आपका जो रिहेबिलिटेशन का प्लान है उस पर असर पड़ेगा?
नहीं, मुझे लगता है कि ये कुछ महीनों की बात नहीं है, पुरानी बात है। ये सच है कि कुछ कश्मीरी पंडित भाइयों पर जानबूझकर के अटैक किया गया। मैं उसको इस तरह से देखता हूं कि ये जो टेरर इकोसिस्टम या इसको चलाने वाले जो लोग हैं या हमारा पड़ोसी है, ये हताश और निराश है। तो सॉफ्ट टारगेट, क्योंकि हर व्यक्ति को सुरक्षा नहीं दी जा सकती है, तो एक अध्यापक जो विद्यालय में पढ़ा रहा है, बेकसूर आदमी, उसको चलते फिरते मार दिया ताकि ये बता सकें कि नहीं, अभी हमारा प्रभाव Kashmir में बचा हुआ है। मोटे तौर पर जितनी तंजीमों का नाम आप जानते हैं, उनके सारे टॉप कमांडर्स फोर्सेस ने, जम्मू Kashmir पुलिस ने एलिमिनेट कर दिया है। कुछ छिटपुट घटनाएं हुई हैं, आक्रोश भी है। मैं उसको दूसरी दृष्टि से देखता हूं। देखिए, पहले भी घटनाएं होती थी, इससे ज़्यादा होती थी। मुझे लगता है इतनी चर्चा कभी होती थी? मुझे लगता नहीं होती थी। आपने भी ध्यान दिया होगा। एक स्थिति हिंदुस्तान में बदली है। जब मोदी जी प्रधानमंत्री हैं तो अपेक्षा लोगों की बढ़ गई है। एक भी घटना नहीं होनी चाहिए, मैं सहमत हूं। मौत का कोई मुआवजा नहीं होता, एक निरपराध आदमी, निरीह आदमी की जान जाए, ये गंवारा नहीं है, ये स्वीकार्य भी नहीं होना चाहिए। लेकिन घटनाएं दुर्भाग्यपूर्ण हुई, अपेक्षा लोगों की हो गई है कि जब मोदी जी प्रधानमंत्री हैं तो एक भी इस तरह की घटना नहीं होनी चाहिए। लेकिन उसके उपाय क्या किए जा सकते हैं, उस पर हम सब काम कर रहे हैं और एक एक घटना की तह में जाने की कोशिश की गई है और जांच की जद में केवल वो नहीं जिसने हत्या की, जिसने टारगेट फिक्स किया, जिसने लॉजिस्टिक सप्लाई किया, जिसने हथियार दिया, वहां तक पहुंच करके और कुछ पुरानी ऐसी घटनाएं जो मैं समझता हूँ कि जांच के दायरे से बाहर हो गई थी, इनके खिलाफ भी पुलिस, सीआईडी, इंटेलिजेंसीज काम कर रही है और एक ऐसा वातावरण बनाने में हमें जरूर सफलता मिलेगी जहाँ जो वल्नरेबल लोग हैं उनकी सिक्योरिटी की दृष्टि से भी जो इंतजामात करने हैं वो करने की कोशिश की गई है।
हम्म।
तो मुझे लगता है इस पर भी विजय प्राप्त करने में सफलता मिलेगी आने वाले दिनों में।
अभी कितने मिलिटेंट्स ओवरग्राउंड सक्रिय होंगे यहाँ पे, मतलब क्या एस्टिमेट है इनका?
ये संख्या मुझे याद नहीं है, लेकिन एक बात मैं आपको बताता हूँ, वो संख्या काफ़ी कम है। और दूसरा तथ्य है कि फॉरेन टेररिस्ट ज़्यादा हैं लोकल टेररिस्ट से।
हम्म।
तो जो पहला सवाल आपका था, रिक्रूटमेंट कम हो गया है, ये कहीं से छिप के इधर उधर से आ गए हैं, कई लोग एलिमिनेट हो चुके हैं, कोशिश की जा रही है, वो भी अपने ढंग से अब समझ गए हैं कि साहब अगर फ़ोन का उपयोग करेंगे, कई सारी चीज़ें उनके भी समझ में आ गई हैं, तो बहुत सावधानी से रह रहे हैं। लेकिन 360 डिग्री अप्रोच के साथ जो एक सिक्योरिटी ग्रिड यहाँ बनाई गई है वो ग्रिड काम कर रही है और मुझे लगता है कि जैसे पिछले साल लगभग लगभग ख़त्म कर दिया गया था, वो स्थिति इस साल भी हो जाएगी।
कुछ दिनों पहले हमने आपका पिक्चर देखा, एक मुहर्रम के प्रोसेशन में गए हुए थे। मुझे तो याद भी नहीं है पिछली बार कब कोई चीफ मिनिस्टर या गवर्नर कहीं मुहर्रम के प्रोसेशन में मुझे दिखे हो, वो क्या था?
नहीं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण था। एक बड़ी आबादी है सिया समुदाय की यहाँ, चौंतीस साल से मुहर्रम में आठवें दिन और दसवें दिन का आशूरा का जुलूस निकालने की अनुमति, जुलूस निकालने की अनुमति नहीं थी।
हम्म,
प्रधानमंत्री जी भी चाहते थे, गृहमंत्री जी ने कहा कि भाई देखना चाहिए,
हम्म।
किसी की धार्मिक आस्था अगर है तो उसका सम्मान करना चाहिए। सिया रिलीजियस लीडर्स के साथ मैंने बातचीत की थी, सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ, इंटेलिजेंसीज के साथ असेसमेंट किया था और फिर आठवें दिन भी और असूरा दसवें दिन भी मुहर्रम का जुलूस शांतिपूर्ण ढंग से निकला। और मैं बधाई और धन्यवाद देना चाहता हूँ सिया समुदाय के लोगों को भी और Kashmir के बाकी समुदाय के लोगों को भी, क्योंकि दूसरे लोगों ने भी बड़ा कोऑपरेट किया, शांतिपूर्ण ढंग से हो गया। और सामान्य रूप से हेड ऑफ द स्टेट के नाते मेरी जिम्मेदारी है कि जिन, जिस भी धर्म के लोग यहाँ हैं उनके आयोजनों में मुझे जाना चाहिए। अगर अमरनाथ जी की यात्रा के लिए मैं जा रहा हूँ तो मुहर्रम के जुलूस में भी जाना चाहिए, गुरुद्वारे में भी मैं जाता हूँ। तो मैं समझता हूँ कि सभी धर्मों का आदर, भाईचारा, यही यहाँ की परंपरा रही, उसी परंपरा को कायम करने की कोशिश की जा रही है।
कांवड़ियाज को अपने उनको काफ़ी फैसिलिटीज इस बार दिया, सुना कि बस आप एक बार पहुंच जाएं उसके बाद सारा उनका देखते हैं।
नहीं, कांवरिया नहीं है, बाबा के, बाबा अमरनाथ के दर्शनार्थी हैं और ये मैंने मुझे लगता है कि देश भर से लोग आते हैं, श्रद्धा के साथ आते हैं। दुर्गम पहाड़ी रास्ता तेरह हजार फुट की ऊंचाई पर लोगों को जाना रहता, तो ये किसी भी संवेदनशील प्रशासन का ये दायित्व है कि ऐसे लोगों को सुविधा मिले और बेहतर इंतजाम हम लोगों ने किया है।
मतलब है कि एक बार एक बार पहुंच जाएं राज्य में, इसके बाद से सारा आप केयर करते हैं, खाना पीना चलना, मतलब जो भी है उसमें।
एक ऐसी व्यवस्था यहाँ अनोखी बनी हुई है जो देश के किसी हिस्से में नहीं है। काफ़ी पहले से यहाँ लंगर का आयोजन देश भर से लोग आते हैं और बड़े प्रेम से, चाव से लोगों को खिलाते हैं, तो हर चीज़ का इंतजाम किया जाता है।
अच्छा, मैंने सुना जम्मू और Kashmir Kashmir में खास करके वैली में काफ़ी मंदिरों के जीर्णोद्धार का आपने काम शुरू किया है।
देखिए, ये प्रधानमंत्री जी ने, भारत सरकार ने इसके लिए काफ़ी धन दिया था कि जो भी विरासत की चीज़ें यहाँ रही, चाहे वो मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो। अभी दो दिन पहले हमने गुरुद्वारा का भी नवीनीकरण किया है, चर्च का भी किया है, तो मंदिरों का नहीं, सबका कर रहे हैं। और जिस भी मंदिर हो, मस्जिद हो, गुरुद्वारा हो या चर्च हो, बाढ़ के कारण जो जीर्ण शीर्ण हो गया या जानबूझ करके उन तत्वों के द्वारा उन्हें गिराया गया, तो कोशिश की जा रही है उनके पुनर्निर्माण की, उनके रिवाइवल की, और ये एक अच्छी बात है।
एक इस पर से डिलिमिटेशन कमीशन में जो बढ़ाया गया, जम्मू को छः सीटें ज़्यादा दे दी गई असेंबली में, Kashmir को केवल एक बढ़ाया गया, तो इस पर काफ़ी यहाँ के राजनीतिक दलों में जो है सो टिक्का टिप्पणी हो रही है कि एक कोशिश चल रही है किसी बीजेपी की अलग पार्टी की कि जम्मू को ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन असेंबली में मिले। इसको आपने देखा है, इस विषय को कैसे?
मुझे लगता है कि डिलिमिटेशन कमीशन भारत के निर्वाचन आयोग के अधीन काम करता है और वो एक संवैधानिक संस्था है। उसमें एक बात आप समझिए, आप बड़े वरिष्ठ पत्रकार हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट मेंबर के नाते लोकसभा के सदस्य लोग भी थे, तो सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति वो लोग थे, तो उसके लिए उनको तर्क देना चाहिए था। अब फैसला हो जाने के बाद वहां आप कुछ कहिए, यहाँ के जनता को बेवकूफ बनाइए, ये उचित नहीं है। और मुझे लगता है कि जो चेयर कर रही थी देश की बड़ी ही, मैं कहूँ कि रंजना देसाई जी की एक प्रतिष्ठा रही है न्यायाधीश के नाते, तो मैं उस दृष्टि से नहीं दे, देखता हूँ। हाँ, निहित स्वार्थों वाले लोग उसको अपने अपने ढंग से परिभाषित करते हैं और राजनीति में स्वाभाविक रूप से करना भी चाहिए लोगों को, लोग करते हैं। मैं जिस दायित्व पर हूँ, मैं ऐसी कोई गलती नहीं कर सकता हूँ कि संवैधानिक संस्थाओं के निर्णय पर मैं टिप्पणी करूँ।
ये कभी रिऑर्गेनाइजेशन एक्ट में अमेंड करके ये जो एक नया प्रोविज़न हुआ है कि तीन नॉमिनेटेड मेंबर्स रहेंगे असेंबली में, दो रहेंगे कश्मीरी माइग्रेंट्स और एक पीओजेके से, इसके पीछे आ, क्या मंशा है?
मुझे लगता है कि बिल पढ़िए, और यही नहीं पार्लियामेंट में भी आप जानते हैं कि एंग्लो इंडियन समाज के लोग नॉमिनेट होते हैं, तो ये तो हमारे संविधान ने प्राविधान दिया है कैसे लोग जो उपेक्षित रहे हैं, जो जिनकी संख्या कम है, जिनका प्रतिनिधित्व नहीं हो सकता है, उनको मुझे लगता है कि देश का कानून अनुमति देता है कि ऐसे लोगों के लिए सरकार को कुछ करना चाहिए। और मुझे लगता है कि वही बिल में प्रोविजन होगा, बिल पारित हो जाए तो फिर ज़्यादा स्पष्टता आएगी।
ये जो डिलिमिटेशन कमीशन की रिपोर्ट अब हो गई फाइनल, आपका मैंने पहले भी इंटरव्यू पढ़ा है कि ठीक है डिलिमिटेशन कमीशन हो गया, सीटें हो गई, अब अब अगला है चुनाव का वक्त। ये क्या टाइम फ्रेम हम देखें, ये 2024 लोकसभा के पहले देखें या बाद देखें, क्या टाइम फ्रेम आपके इसमें है?
मैं कई बार कह चुका हूँ, आज आपसे फिर दोहराता हूँ, चुनाव का मतलब केवल विधानसभा का चुनाव नहीं होता है। जो ये माहौल बनाने की कोशिश होती है उसको जरा स्पष्ट समझने की जरूरत है। यहाँ के संसद सदस्य लोकसभा में हैं, बत्तीस हजार जनता के चुने हुए प्रतिनिधि, panch, sarpanch, BDC member, DDC member, chairman, urban local body के सदस्य हैं। विधानसभा चुनाव को लेकर के मैं दो बात कहूंगा। आपको ध्यान होगा संसद में देश के गृह मंत्री जी ने जब बात कही थी तो स्पष्ट रूप से कहा था कि delimitation first, assembly election second step, and third will be statehood at appropriate time. अब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में ही लद्दाख अलग हो गया, जम्मू Kashmir अलग हो गया, पहले से सात सीटें असेंबली की बढ़ गई, उनकी बाउंड्री कौन डिफाइन करता? कोई प्रशासन तो कर नहीं सकता था, डिलिमिटेशन कमीशन ही करता। डिलिमिटेशन स्वयं में एक टाइम टेकिंग प्रक्रिया है। कई बार जम्मू Kashmir आया कमीशन, वहां पर बैठकें की, डिफरेंट स्टेक होल्डर से, डिफरेंट समूहों से बातचीत किया, फिर उन्होंने एक फैसला किया। अब 2015 की मतदाता सूची पर तो 2020 का चुनाव नहीं हो सकता, 2021 में चुनाव नहीं हो सकता। तो मतदाता सूची के पुनरीक्षण का काम, और कहीं चुनाव होता है तो ये स्वाभाविक प्रक्रिया है, वो काम अभी कुछ महीने पहले खत्म हुआ है। मुझे लगता है कि अब हमको ये उम्मीद करनी चाहिए कि निर्वाचन आयोग अनुकूल समय देख करके चुनाव की घोषणा करेगा।
2019 में जब ये स्पेशल स्टेटस हटाया गया उसके बाद और 35 ए जो हटाया गया, फिर उसके बाद काफ़ी कुछ चर्चा चली कि अब जम्मू एंड Kashmir के बाहर के लोग जाके वहाँ ज़मीन खरीद सकते हैं। हम अभी कुछ दिन पहले देख रहे थे, होम मिनिस्टर का रिप्लाई था पार्लियामेंट में कि टोटल अभी तक केवल 2020, 21, 22 में केवल एक सौ पचासी लोगों ने यहाँ ज़मीन खरीदी है, वो भी Kashmir में तो और भी कम है, उसमें भी ज़्यादातर जम्मू में ही है।
मुझे लगता है कि दो बात समझने की है। जो हिमालयन स्टेट्स हैं, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, उसमें भी एग्रीकल्चरल लैंड को लेकर के उनको कुछ विशेषाधिकार मिला है। वो अधिकार यहाँ जम्मू Kashmir के लोगों को भी है। एग्रीकल्चरल लैंड जम्मू Kashmir के नागरिक के अलावा कोई नहीं ले सकता है। जो संशोधन हुआ था, एक ही बात कही गई थी कि इंडस्ट्री के लिए जमीन दी जाएगी, college, university, medical college, hospital के लिए जमीन दी जाएगी, और दी भी गई है, जम्मू में भी दी गई, वैली में भी दी गई। तो ये कभी सरकार की मंशा नहीं रही है जो कुछ लोग आरोप लगाते हैं कि डेमोग्राफी बदल दो, बाहर से ले आकर के लोगों को बसा दो।
काफ़ी प्रोपेगेंडा चला उस पर।
हाँ, ये प्रोपेगेंडा ज़्यादा है मैं समझता हूँ, लेकिन ये सच है कि यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं हुआ। आज़ादी के बाद से लेकर के दो हज़ार इक्कीस तक तेरह चौदह हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट आया था। अब न्यू इंडस्ट्रियल स्कीम जो बनी है, भारत सरकार ने जो बनाई है, उसमें इंसेंटिवाइज देश में सबसे बेहतर इंसेंटिव यहाँ है। काफ़ी प्रस्ताव आए हैं, छब्बीस सत्ताईस हज़ार करोड़ के काम ग्राउंड पर हो रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले डेढ़ दो साल में ये कुल पचहत्तर अस्सी हज़ार करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट जाएगा। कई super speciality hospital, private sector के मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं, तो अब ये हवा में तो नहीं बन सकते, इनके लिए तो ज़मीन चाहिए। पर्यटक बड़ी संख्या में आ रहा है, एक करोड़ अट्ठासी लाख पिछले साल आए थे, अभी जुलाई तक एक करोड़ सत्ताईस लाख लोग आ चुके हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वर्ष सवा दो करोड़ से ज़्यादा लोग आएंगे। अब आने पर उनको दिक्कतें होंगी, संख्या बढ़ेगी तो, तो नए होटल चाहिए, हॉस्पिटल सेक्टर का विस्तार चाहिए, तो ऐसे लोगों को ज़मीन दी जाएगी।
देखिए, इन्वेस्टमेंट पॉलिसी की बात करें, सत्ताईस हज़ार करोड़ ग्राउंड पे है और कह रहे हैं काफ़ी हज़ार करोड़ का ऑलरेडी प्रस्ताव है। बात यह है कि अभी भी ज़्यादातर जम्मू रीजन में जाता है, क्योंकि
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। इस बार की खूबसूरती है, पहले ज़्यादातर वहीं जाता था, इस बार Kashmir डिवीज़न में भी काफ़ी प्रस्ताव आए और जो सबसे पहली बड़ी इंडस्ट्री आ रही है वो Kashmir में ही आ रही है, जेएसडब्ल्यू की।
जीएसडब्ल्यू यहाँ पे आ रही है अब।
जी, मैंने उनका काम खत्म होने जा रहा है, मैंने वो काफ़ी तेज गति से चला है।
किस तरह की इंडस्ट्री आ रही है इसमें, मतलब
इमा नहीं, जेएसडब्ल्यू तो स्टील सीट बनाएंगे जिससे लोग यहाँ घर बनाएंगे।
हाँ, इसके अलावा और जो है मतलब
नहीं, अनेक सेक्टर में आ रहे हैं, हर सेक्टर में आ रहे हैं, फार्मा में आ रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग में आ रहे हैं, टेक्सटाइल्स में आ रहे हैं, हार्टिकल्चर माने फूड प्रोसेसिंग में आ रहे हैं, कोल्ड चेन और कोल्ड स्टोरेज लग रहे हैं। और अभी तो ईमार ग्रुप को हमने यहाँ जमीन दी है श्रीनगर शहर में।
हम्म
मैं समझता हूँ कि उत्तर भारत का सबसे बड़ा मॉल दस लाख स्क्वायर फुट का बनने जा रहा है श्रीनगर सिटी में, और दो IT tower भी वो बना रहे हैं, एक श्रीनगर में और एक जम्मू में।
श्रीनगर से। हम्म आपके प्रीडिसेसर सत्यपाल मलिक कहते थे कि फाइल क्लियर करने के लिए वो उनको पैसे ऑफर करते थे। आपने कभी इसको इस करवाया है एग्जामिन किस तरह का होता था, इस सिस्टम में नहीं होता था?
ऐसा है कि ये उन्हीं से पूछिए। मैंने पहले ही शुरुआत में कहा कि सिस्टम कैसे कायम हो, ट्रांसपेरेंसी कैसे हाईएस्ट डिग्री की हो, ये हमारी प्राथमिकता थी और उस प्राथमिकता को ज़मीन पर उतारने में काफ़ी हद तक हमें सफलता मिली है।
सर, हम लोग जब बाहर से देखते हैं दिल्ली से या दूसरे राज्यों से Kashmir को, तो एक अलग नज़रिया होता है। आपने जब यहाँ आके सेंटर में आप मिनिस्टर थे, अब यहाँ आके जब आप एडमिनिस्टर कर रहे हैं Kashmir को और लोगों को जान नहीं इतना नज़दीक से, आपका नज़रिया कैसे बदला है तीन सालों में Kashmir के बारे में?
देखिए, मुझे लगता है कि अगर आपके निर्णय में फाइल नहीं, आ, आम आदमी है, तो निर्णय आप सही लेंगे। जो भी फैसले आप करें, उस फैसले में आप जो नीति आप बनाएं उसमें ये विचार रखें कि इससे सामान्य नागरिक का क्या फायदा होगा। तो मुझे लगता है फैसले सही लिए जाएंगे। नीति आपकी और नीयत दोनों अगर ठीक है तो जनता बेवकूफ़ नहीं, जनता बहुत समझदार है, वो चीज़ों को समझती है और तब गवर्नेंस में विश्वास पैदा होता है। और आज जो ये स्थिति बदली है, सिनेमा हॉल बन गए। अभी मैं कुलगाम से आ रहा हूँ, मिलिटेंसी का हॉटबेड माना जाता था, अभी एक लिटरेरी फेस्टिवल दो दिन का वहाँ हो रहा है।
हाँ, सुना मैंने।
नंद ऋषि की जन्मभूमि रही है और मैं मैं देख करके मैं खुद हैरान था, बड़ी संख्या में लोग, और वास्तव में जो प्रतिभा है यहाँ, कला, संस्कृति, कविता के प्रति जो रुचि रही है, आतंकवाद ने इस चीज को भी खत्म किया, उसको भी हम पुनर्जीवित कर रहे हैं। स्पोर्ट्स, दो लाख तीन लाख लोग स्पोर्ट्स में भाग लेते, पिछले साठ लाख लोगों ने भाग, भाग लिया। कल कुपवाड़ा का मैं एक वीडियो देख रहा था, खेल के मैदान पर दस हजार से ज्यादा लोग थे। तो ये जो बदलाव है, मैं समझता हूँ ये सॉफ्ट पावर है और ये लोगों का मन और दिल बदल रहा है।
और ऐसे में यहाँ की राजनीतिक पार्टियाँ, या कहें कि से फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला या महबूबा मुफ्ती, ये आपको कितना सपोर्ट कर रहे हैं यहाँ के राजनीतिक?
नहीं, उनको राजनीति करनी है, हमको यहाँ जनता और जम्मू Kashmir का विकास करना है।
क्योंकि 2019 में इतना गुस्सा था उनके बारे में, राजनीतिक दलों के बारे में, जब मैं आया था। अभी कैसी स्थिति है लोगों का? और वो जिन हाँ
ये जिनसे आपने समझा था, मैं अनुरोध करूंगा कि उनसे एक बार फिर पूछिए, तो वही बताएंगे, मैं क्या बता सकता हूँ इस मामले के।
हम्म। और 2019 में जो एंगर कह रहे थे 370 के बारे में, अब ग्राउंड में जैसे मैंने कहा जहाँ शुरू किया इसी बात से कि वो उस तरह का एंगर तो अब नहीं दिख रहा है, लेकिन कितना कुछ रिजेंटमेंट अभी भी बचा हुआ है ग्राउंड में, आपका क्या फीडबैक है?
मैं आपको क्या है कि ये बात बार बार बताई गई थी लोगों को। लोग समझते थे कि हमारी एक बहुत अमूल्य धरोहर चली गई है। लोगों को डराया गया था कि ये खत्म हो जाएगा तो आप बर्बाद हो जाओगे, सारी नौकरी छीन जाएगी, सारी जमीन चली जाएगी। ये जो एक फेक नैरेटिव पैदा किया था उसके कारण वो एंगर था। अब लोगों को लग रहा है कि अब तो सोशल सिक्योरिटी की सारी स्कीम का सेचुरेशन हो रहा है, प्रधानमंत्री आवास योजना में सबको घर मिल रहा है, बिजली की स्थिति सुधर गई, छः किलोमीटर सड़क रोज बनती थी अब बीस किलोमीटर रोज बन रही है, ऑनलाइन सर्विसेज छः सौ से ज़्यादा हो गई और जो राज्य कभी दरबार मूव पर चलता था, मेरी आंख के सामने मैंने देखा था 270 ट्रकों में फाइल श्रीनगर से लद करके जम्मू गई थी। वहाँ हम लोग ई गवर्नेंस में यूटी श्रेणी में नंबर एक हैं और पब्लिक सर्विस गारंटी एक्ट की सर्विसेज को हम ऑटो एस्केलेशन मोड पर करते जा रहे हैं ताकि नागरिकों को जो सुख सुविधा है वो पूरी तरह से मिले। लैंड का पूरा डिजिटाइजेशन कर दिया, हिंदी इंग्लिश उर्दू में पासबुक मिल गई। मैं समझता हूँ कि जम्मू Kashmir अकेला स्थान है जहाँ हर परिवार को पाँच लाख का हेल्थ इंश्योरेंस मिला हुआ है प्रधानमंत्री जी के कारण, और रोज दो करोड़ रुपए प्रतिदिन हम खर्च कर रहे हैं उनके इलाज पर प्रतिदिन।
और लोग यूज़ कर रहे हैं। तो आप कह रहे हैं कि अब लोगों को 370 के बारे में कोई मलाल नहीं रहा जम्मू Kashmir में।
मुझे लगता है लोग भूल गए हैं कि ये क्या था।
सर आखिरी सवाल, तीन साल हो गए, काफ़ी कुछ सुना, क्या कुछ बदला है यहाँ पे? अभी आपका सबसे बड़ा चैलेंज अभी अब क्या देख रहे हैं?
देखिए, ये समस्या बड़े लंबे समय से पैदा की गई, काफ़ी हद तक हम लोगों ने इसमें सफलता पाई है। इसमें स्थिरता लाना, क्योंकि ये निरंतर वॉच करने वाला और निरंतर इस पर काम करने की जरूरत रहती है, क्योंकि जो एडवर्सरी है वो लगातार कोशिश कर रहा है और आगे भी उसकी कोशिश जारी रहेगी, क्योंकि उसके पेट में दर्द होता है। और दूसरी, मुझे लगता है कि अब गवर्नेंस पटरी पर आ गई है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने हमारे देश में एक नया और अच्छा सिस्टम इस्टेब्लिश किया कि राज्यों के बीच कंपटीशन हो कि कौन किस सेक्टर में कैसा कर रहा है, और, और रैंकिंग होती है। कई सेक्टर्स में आज जम्मू Kashmir अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। मेरी चुनौती यह है कि हर सेक्टर में जम्मू Kashmir देश के हर राज्य किसी राज्य से पीछे न रहे, इस तरह का जम्मू Kashmir हम बना सकें।
Thank you very much sir, thank you so much for talking to ThePrint.
Thank you D K Singh ji.